इसके question है, NDA 2, 2023 का, question कह रहा है, which one of the following is square root of minus times under root minus 1, देखो, इसके दो answer आएंगे, ठीक है, option में एक ही answer match करेगा, और दोनों answer सही है, अगर हम, एक देख लो, minus of ये है, इसको अब लिख सकते हो, minus 1 times i, minus 1 को लिख सकते हो, e to the i 5, और i को लिख सकते हो, e to the i, 5 by 2, ठीक है, दोन हमारा z था, ठीक है, यह हमारा z था, e to the i, अब इसका under root लेना है, ले लिया, तो e to the i, 3 by 4, इसको expand कर दो, तो कितना आजागा, minus 1 by root 2, plus i by root 2, आप क्या करो, इसका square लो, यही answer match करेगा, ठीक है, यही answer आएगा, चो हमने यह लिखा है, ठीक है, अब दूसरा तरीका देखो, z is equal to minus of under root minus 1, ठीक है, minus i, ठीक है, minus, ऐसे होता रहा, यह under root minus 1 को i, तो इसको क्या लिख सकते है, e to the minus i, 5 by 2 लिख सकते है, अब इसका under root ले लिया, e to the minus i, 5 by 4, is equal to, इसको करेंगे, तो क्या हो जागा, 1 by root 2 minus i by root 2, ठीक है, इसका भी square करोगे, आपके पास same ही result देगा है, यह भी वही आएगा, और यह भी यही आएगा, लेकिन यह option आपके पास match कर रहा है, correct option b, ठीक है, option के लिए yes आई है, लेकिन इसके दोनों answer होंगे, क